अस्सलाम वालेकुम class, our next topic is about Tracheophyta, division Tracheophyta class हमारे पास। ये हमारे पास क्लास वेस्कुलर प्लांट है। पहले हम लोग नॉन वेस्कुलर प्लांट को स्टडी किया, यानी कि जिसके अंदर वेस्कुलर सिस्टम नहीं होता, यानी कि जाइलम और फ्लोएम फ्लोइम नहीं होते। इसके अंदर ये वेस्कुलर प्लांट होता है क्योंकि इसके अंदर वेस्कुलर टिश्यूज प्रेजेंट होते हैं, यानी कि जाइलम और फ्लोइम। अब क्लास इन्होंने कहा ये सबसे सक्सेसफुल लैंड प्लांट है because they able to adopt the rough land habitat. क्योंकि क्लास जो लैंड का हैबिटॉट है, यानी कि लैंड के, के ऊपर जो प्लांट्स रहते हैं उनको वो वो क्या होता है, बहुत रफ इकोसिस्टम होता है जो लैंड का होता है। क्योंकि इसके अंदर क्या होता है हमारे पास, इसके अंदर जो टेम्परेचर है वो बार बार चेंज हो रहा होता है, यानी कि एक फिक्स कांस्टेंट एक ही टेम्परेचर नहीं रहता। तो इस वजह से क्लास इन्होंने कहा है रफ लैंड टेम्परेचर को जिसने सबसे अच्छी तरह अडॉप्ट किया है वो ये वाली डिवीजन होती है। नेक्स्ट क्लास हमारे पास आ जाते हैं और क्लास इस डिवीजन में से जो सबसे ज़्यादा उन्होंने कहा है फ्लावरिंग कॉम्प्लेक्स, इस डिवीजन में से क्लास जो सबसे ज़्यादा हमारे पास जिसने लैंड हैबिटाट को अडॉप्ट किया वो हमारे पास फ्लावरिंग प्लांट होते हैं, यानी कि क्लास वो वाले जिन जो फ्लावर्स जिनके ऊपर प्रेजेंट होते हैं। अब क्लास नेक्स्ट आ जाता है। अब क्लास इसके अंदर कॉम्प्लेक्स वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर जो उनसे हैं वो प्रेजेंट होते हैं, यानी कि क्लास इसके अंदर वेजिटेशन भी होती है और रिप्रोडक्शन भी हो रही होती है। और जिसकी वजह से क्लास इन्होंने कहा ये वाला जो वेस्कुलर प्लांट है ये क्या होता है, ये डोमिनेंट होता है। अ, बाकी सारे फ्लोरा जितने भी लैंड के ऊपर फ्लोरा हैं, यानी कि क्लास जिन जिसमें फ्लावर प्लांट्स में प्रोड्यूस होते हैं उनमें सबसे ज़्यादा डोमिनेंट है। अब क्लास इसके कुछ करेक्टरिस्टिक है। नंबर वन क्लास इनके पास रूट होती हैं, स्टेम्प होती हैं, लीव होती हैं। नेक्स्ट है वेस्कुलर सिस्टम स्टेम में भी प्रेजेंट है, रूट में भी और लीफ में भी। Vascular system xylem and phloem present है। नेक्स्ट क्लास हमारे पास है protective sporangia leading to the evolution of seed. अब class protective sporangia, sporangia class हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, हम लोगों ने गेमेटोफाइट पढ़ा है, स्पोरोफाइट्स पढ़ा है। स्पोरोफाइट्स जो उनसे होते हैं क्लास उसके अंदर स्पोर प्रोड्यूस होते हैं और जिस स्ट्रक्चर के अंदर प्रोड्यूस होते हैं उसको स्पोरेंजिया कहते हैं। तो इन्होंने क्या प्रोटेक्टिव स्पोरेंजिया का मतलब है कि ये स्पोर्स को प्रोटेक्ट करके रखते हैं। और क्लास यहाँ पे लीडिंग इसकी इसी के अंदर एवोल्यूशन ऑफ सीड हुई थी, यानी कि class evolution of seed sporangia से स्टार्ट हुई थी। ये एवोल्यूशन ऑफ सीड तो हम लोग एवोल्यूशन ऑफ सीड वाले टॉपिक में पढ़ेंगे, आगे आएगा हमारे पास। नेक्स्ट क्लास हमारे पास पोलन ट्यूब होती है। अब क्लास पोलन ट्यूब का क्या काम होता है? पोलन ट्यूब में क्योंकि क्लास इसके अंदर रिप्रोडक्शन भी होती है तो मेल और फीमेल जो उनसे होते हैं गैमीट्स वो क्या कर रहे होते हैं, कंबाइन होते हैं, फर्टिलाइजेशन होती है दोनों आपस में, मेल और फीमेल जब कंबाइन होंगे तभी हमारे पास जाइगोट बनता है। तो क्लास जहाँ पे उन्होंने कंबाइन होता है वो पोलन ट्यूब होती है। और तो क्लास इन्होंने कहा पोलन ट्यूब एक सेफ और वाटर इंडिपेंडेंट उन यानी कि क्लास इन दोनों गैमीट्स को, मेल और फीमेल गैमीट्स को दोनों को आपस में कंबाइन होने के लिए, फर्टिलाइजेशन करने के लिए, क्योंकि फर्टिलाइजेशन बनती है तब भी क्लास हमारे पास न्यू बनेगा जाइगोट। तो क्लास उन्होंने कहा वाटर इंडिपेंडेंट और ट्रांसमिशन होता है, यानी कि इनको कोई वाटर की ज़रूरत नहीं होती और ये ट्यूब के अंदर बिल्कुल सेफ़ होता है और इसको वाटर की ज़रूरत भी नहीं होती, दोनों को आपस में कंबाइन होकर, कंबाइन जब होते हैं उसे फर्टिलाइजेशन कहते हैं, जो पोलन ट्यूब के अंदर होता है। नेक्स्ट क्लास इसके अंदर फ्लावर्स भी बनते हैं, फ्रूट्स भी होते हैं, यानी कि इसके अंदर वेजिटेशन भी होती है क्योंकि फ्रूट्स भी हैं। नेक्स्ट है class heteromorphic alternation of generation है। Heteromorphic alternation of generation class मैंने पिछले टॉपिक में टॉपिक में बताया था। वो हमारे पास क्या होती है, यानी कि क्लास हमारे पास गेमीटोफाइट होता है, फिर स्पोरोफाइट बनता है और फिर स्पोरोफाइट से दोबारा हमारे पास गेमीटोफाइट बनता है। तो यानी कि क्लास जब वो बेबी प्लांट होता है तो गेमीटोफाइट होता है, जब क्लास उसकी रिप्रोडक्शन उसने करनी होती है तो स्पोरोफाइट बनता था। इसको कहते हैं हेट्रोमॉर्फिक। हेट्रो का मतलब होता है डिफरेंट, मॉर्फिक का मतलब होता है स्ट्रक्चर, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, यानी कि पूरी जनरेशन में अल्टरनेशन यानी कि चेंजेस होती हैं और वो हेट्रोमॉर्फिक होता है, होमोमॉर्फिक नहीं, यानी कि स्ट्रक्चर जो उनसे होते हैं वो क्या होते हैं, डिफरेंट रहते हैं। अब ये क्लास हमारे पास पोलन ग्रेन जो उनसे ये जो होते हैं ये स्पर्म न्यूक्लियर यहाँ पे लगे होते हैं, ये स्पर्म ब्लैक न्यूक्लियर लगे होते हैं, इनके मेल गैमेट्स हैं, ये पोलन ग्रेन्स हैं। ये क्लास जैसे ही अंदर एंटर होंगे क्या होगा, ये स्पर्म के साथ रिएक्ट करेंगे, फर्टिलाइजेशन होगी, ये हमारे पास स्पर्म न्यूक्लियाई आ गए हैं और ये पोलन जो उनसे हैं ऊपर, पोलन जो उनसे अंदर एंटर हुए थे ये फीमेल से आए हैं, दोनों आपस में क्लास फ्यूज हुए हैं, फर्टिलाइजेशन हुई है और हमारे पास नीचे क्या बन गया, एक्सेल बन गया। और ये किसके अंदर हो रहा है, पोलन पोलन ट्यूब के अंदर हो रहा है, ये हमारे पास पोलन ट्यूब होती है। नेक्स्ट क्लास हमारे पास यहाँ पे कुछ सब डिवीजन्स लिखी हुई है, ये भी आ, याद करनी है। नेक्स्ट क्लास टॉपिक हमारे पास स्टार्ट हो रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, एवोल्यूशन ऑफ लीफ, यानी कि लीफ के अंदर क्लास कैसे कैसे चेंजेस आई हैं, एवोल्यूशन आई हैं। अब क्लास एवोल्यूशन कहते हैं किसे, उसकी डेवलपमेंट के लिए, उसके सर्वाइवल के लिए, इन्वायरमेंट के, के अंदर सर्वाइव करने के लिए जो जो चेंजेस आती हैं उसके अंदर, उसको हम एवोल्यूशन बोलते हैं। अब क्लास उन्होंने कहा अर्ली वेस्कुलर प्लांट, जो सबसे पहले वेस्कुलर प्लांट थे, did not have true leaves या रूट, उनके पास ट्रू लीव्स या रूट नहीं प्रेजेंट थे। ये जो सबसे पहले हमारे पास जो उनसे वेस्कुलर प्लांट थे, यानी कि जाइलम और फ्लोएम जिनके अंदर प्रेजेंट थे, वो उनके पास ट्रू लीफ या रूट प्रेजेंट नहीं थे। इनका साइज बहुत ज़्यादा स्मॉल था। नंबर टू, ये क्या थे, dichotomous branched erect smooth aerial part होता था इनका। ये हम देख लेते हैं ये क्या होता है। अब क्लास डाइकोटोमस ब्रांचिंग हम किसको कहते हैं, जिसमें क्लास जो मेन एक्सेस होता है वो दो में डिवाइड किया हो, क्योंकि डाई का मतलब होता है टू, वो टू में मेन एक्सेस डिवाइड हो। ये वाला मेन एक्सेस दो में डिवाइड है, ये मेन एक्सेस दो में डिवाइड है, ये मेन एक्सेस दो में डिवाइड है, आगे से ये मेन एक्सेस दो में डिवाइड है, ये भी दो में और ये भी दो में। तो क्लास इसको हम लोग क्या कहते हैं, डाइकोटोमस ब्रांचिंग बोलते हैं इस टाइप की ब्रांचेस को। नेक्स्ट क्लास आ जाता है हमारे पास डाइकोटोमस ब्रांचिंग देख लिए। इरेक्ट का मतलब होता है क्लास बिल्कुल सीधा खड़ा होना, खड़ा स्मूथ होते हैं। एरियल पार्ट यानी कि सबसे ऊपर वाला जो सा पार्ट है इसका, वो बिल्कुल लटका हुआ झुका हुआ नहीं होता, ये बिल्कुल खड़ा होता है। उसके बाद class strong subterranean anchoring and absorbing rhizoid. अब क्लास एक स्ट्रॉन्ग एंकरिंग के लिए और अब्जॉर्बिंग के लिए स्ट्रक्चर होता है, यानी कि एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो क्या करता है, उसको ज़मीन के साथ अटैच करके रखता है और क्लास ज़मीन से एब्जॉर्ब वगैरह भी करता है मिनरल्स को, उसे हम क्या कहते हैं, राइजोम बोलते हैं। अब क्लास एवोल्यूशन स्टडी करते हैं। नंबर वन क्लास एवोल्यूशन जो सबसे पहले प्लांट्स थे वो हमारे पास थे कॉक्सोनिया। कॉक्सोनिया देखते हैं, ये क्लास थे, इनका स्ट्रक्चर लेआउट क्लास बिल्कुल सेम था। नेकेड स्टेम थी, यानी कि लीव्स वगैरह प्रेजेंट नहीं होते थे, इस वजह से इसको नेकेड बोल रहे हैं। उसके बाद क्लास प्लांट जो उनसे होते थे, प्लांट्स ने फिर क्लास ये वाले प्लांट्स ने क्या किया, लीव्स जो उनसे हैं वो डेवलप किए। वो लीव्स किस तरह के थे, स्मॉल स्केल लाइक आउटग्रोथ, यानी कि क्लास इस तरह के लीव्स थे जैसे स्मॉल स्केल्स होते हैं, आउटग्रोथ होती है। अब क्लास ये कॉक्सोनिमा का स्ट्रक्चर है, यहाँ पे हमारे पास जो लीव्स हैं ये डेवलप हुए हैं, आउटग्रोथ बनी हुई है, जैसे जैसे आउटग्रोथ होती है वैसे ये डेवलप हुए हैं। अब क्लास इनके पास क्योंकि हमारे क्या था, वेस्कुलर टिश्यू यानी कि जाइलम और फ्लोएम प्रेजेंट नहीं थे, इस वजह से क्लास हम इसको टू ट्रू लीव्स नहीं कहते थे। बाद में हमारे पास सेकंड जो थे, अब क्लास यहाँ से आप लोगों ने नेक्स्ट हेडिंग बनानी है। हमारे पास पहली हेडिंग थी जो सी कॉक्सोनिमा था, नेक्स्ट हमारे पास सेकंड हेडिंग है वो है हमारे पास लिकोपोड्स। लिकोपोड्स में हमारे पास अब क्या था, इन्होंने कहा first plant formed true leaf, वो प्लांट जिसने सबसे पहले ट्रू लीव्स और रूट बनाए वो हमारे पास क्या कौन से थे, लिकोपोड्स वाले प्लांट थे। उन्होंने कहा लीव जो से होते हैं इसके स्मॉल साइज थे, leaf have single undivided vein vascular supply के लिए। अब क्लास उन्होंने कहा सिर्फ एक ही वेन इसके अंदर प्रेजेंट थी वेस्कुलर सप्लाई के लिए, यानी कि जाइलम और फ्लोइम। तो उन लीव्स को हम लोग क्या कहते थे, माइक्रोफिल। माइक्रोफिल इस वजह से क्लास कहते थे क्योंकि ये छोटे थे बहुत ज़्यादा और इसके अंदर वेस्कुलर सिस्टम भी प्रेजेंट था, तो माइक्रोफिल इनको बोलते थे। जबकि क्लास हमारे पास जो लॉर्ज इसके इसी के लॉर्ज लीव्स थे वो क्या करते थे, डिवाइड वेन एंड वेनलेट। उसके अंदर भी क्लास सिंगल वेन ही प्रेजेंट थी, लेकिन उसके अंदर क्योंकि लीव्स बहुत ज़्यादा बड़े बड़े थे तो एक वेन जो सी है क्लास आगे छोटी छोटी वेन्स के अंदर फर्दर डिवाइड हुआ होता था, तो इसको हम कहते थे veinlet, vein divide vein and veinlet with expanded leaf blade. अब क्लास इनके अंदर जो एक्सपेंडेड लीव जो उनसे प्रेजेंट होंगे उनको लीफ ब्लेड बोलेंगे या फिर हम लोग लेमिना बोलते थे। और क्लास ये जो लार्ज लीव्स थे ऊपर वालों को तो हम लोग माइक्रोफिल बोलते थे, इसको हम लोग बोलेंगे मेगाफिल। ये ज़्यादातर हमारे पास फर्न्स के अंदर और उन प्लांट के अंदर बनते हैं जिनके अंदर सीड्स जो से हैं वो प्रेजेंट होते हैं। अब क्लास ये हमारे पास लिकोपोड्स हैं, लिकोपोड्स के ऊपर हमें माइक्रोफिल नज़र आ रहे हैं। ये क्लास हमारे पास मेगाफिल लीव है जिसके अंदर एक वेन जो सी है वो फर्दर डिफरेंट वेन्स और वेनलेट के अंदर डिवाइड हुई होती है। अब क्लास यहाँ से एवोल्यूशन ऑफ मेगाफिल की हेडिंग बनानी है, यानी कि लार्ज जो लीव्स थे इनके अंदर एवोल्यूशन किस तरह आई, यानी कि इनके अंदर वेनलेट्स के अंदर फर्दर किस तरह डिवीजन हुई। उन्होंने कहा सजेस्ट जो हमारे पास होते हैं सजेस्ट किया गया कि एवोल्यूशन जो सी है मेगाफिल्स के अंदर start from dichotomous branch system. उन्होंने कहा सबसे पहले ये क्या थे, डाइकोटोमस ब्रांच जो सा सिस्टम था वहाँ से ये वाले ये वाले लीव्स थे इनके अंदर, इसके अंदर एवोल्यूशन आई और ये जो सा क्लास यहाँ से एवोल्यूशन स्टार्ट हुई। पहले इन्होंने कहा कि ये किसके अंदर थे, प्रिमिटिव प्रिमिटिव सिलोप्सिडा जो क्लास प्रिमिटिव होता है कदीम, उन्होंने कहा कदीम ज़माने के जो सिलोप्सिडा थे, जो सिलोप्सिडा जो उनसे थे, यानी कि क्लास ये वेस्कुलर प्लांट थे। तो क्लास इसके अंदर क्या हुआ, इन्होंने कहा इस यहाँ से पहले ये इसके अंदर प्रेजेंट थे, लेकिन यहाँ से जब एवोल्यूशन आई तो किसके अंदर कन्वर्ट हो गए, सबसे पहला स्टेप इनका था डाइकोटोमस ब्रांचिंग सिस्टम के अंदर ये कन्वर्ट हुए। और फिर क्लास इन्होंने कहा ये 350 मिलियन ईयर्स के बाद इनके अंदर जो एवोल्यूशन आई तो आज के हमारे पास न्यू मेगाफिल्स जो हमने ऊपर स्टडी किए हैं वो हमारे पास बने थे। उन्होंने कहा क्लास एक सक्सेसिव इसके अंदर एवोल्यूशनरी सिस्टम जो उनसे हैं, एवोल्यूशनरी स्टेप जो उनसे हैं वो आते गए थे, यानी कि हर प्लांट के ऑफ स्प्रिंग के अंदर एवोल्यूशनरी स्टेप आते गए, कोई ना कोई चेंजेस आती गई और तब हमारे पास ये जो एवोल्यूशन है ये आई थी। सबसे पहले हमारे पास प्रिमिटिव थे, प्रिमिटिव सिलोप्सिडा थे, उनके अंदर जब फर्स्ट एवोल्यूशन आई तो क्लास वो डाइकोटोमस ब्रांचिंग सिस्टम थी। फिर हमारे पास जो लास्ट में एवोल्यूशन सक्सेसिव स्टेप्स आते गए और फिर हमारे पास ये एवोल्यूशन आई थी।